नमस्कार, मैं Dr. Abhishek Jain, मैं एक Consultant Gastroenterologist और हेपेटोलॉजिस्ट हूँ N H M M I hospital Raipur से। आज मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ Acute Liver Failure के बारे में। तो Acute Liver Failure एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपका एक स्वस्थ लिवर अचानक किसी कारण से, कोई इन्फेक्शन या और भी किसी कारण से आ, उसमें इतना डैमेज हुआ है कि वो एक ऐसी स्थिति में पहुंच गया है जिससे अचानक से शरीर में पीलिया बढ़ गया है, बेहोशी आ रही है या और उसके नए कॉम्प्लिकेशन हो रहे हैं। तो Acute Liver Failure की सबसे पहले तो हम कारणों की बात करेंगे। तो यूजुअली जो सबसे मुख्य कारण हम भारत में देखते हैं वो है वायरल के इन्फेक्शन। तो Hepatitis A, E या इवन हेपेटाइटिस बी, इस वायरस के इन्फेक्शन से अचानक आपके लिवर में एक ऐसी डैमेज की स्थिति होती है जिसमें आपका पीलिया लेवल बहुत बढ़ जाता है, खून पतला हो जाता है, बेहोशी आने लगती है और नए नए इन्फेक्शन और आपकी इम्यूनिटी डाउन हो जाती है, जिससे आप एक ऐसी फेलियर की स्थिति में जाते हैं जिससे आपका लिवर एक पूरी तरह से आ, काम ना करने की स्थिति में पहुंच जाता है। तो अगर दूसरे और कारणों की हम बात करें तो वायरस के अलावा कुछ ड्रग्स जैसे paracetamol अगर ओवरडोज हो जाए, जो नॉर्मल बुखार की दवाइयाँ हैं, उसके ओवरडोज से Acute Liver Failure हो सकता है। बहुत सारी और भी दवाइयाँ होती हैं जैसे टीबी की दवाइयाँ, antibiotics, कुछ साइकेट्रिक दवाइयाँ, जिससे कि या झटके की जो एपिलेप्सी की दवाइयाँ होती हैं, इनसे भी कई बार Acute Liver Failure हो सकता है। तो ज़रूरी ये है कि जब भी हम कोई दवाई का सेवन करें, हम एक प्रॉपर डॉक्टरी सलाह के साथ उस दवाई का सेवन करें और रेगुलर मॉनिटरिंग में रहें। कोई भी ऐसी तकलीफ़ जिसमें आपको पीलिया की पहचान या पीलिया के लक्षण आ रहे हैं तो हमेशा हम उसी स्टेज में उसका ट्रीटमेंट कर लें ताकि ये बीमारी बढ़े ना और आप Acute Liver Failure जैसी स्थिति में ना पहुँचें। और भी कुछ कारण होते हैं खासकर बच्चों में, जिसमें कि कुछ मेटाबॉलिक डिजीज़ेज़ होती हैं जिसमें आपके लिवर में एक बनावटी एक ऐसी जेनेटिक समस्याएं हैं जिससे कि आपका लिवर फेल हो सकता है, liver failure में जाकर के liver transplant की ज़रूरत पड़ सकती है। तो यूजुअली अगर Acute Liver Failure हम सिम्टम की बात करें तो वही आपको पीलिया होगा, है ना। बीमारी जैसे जैसे बढ़ती है तो आपको कहीं से ब्लीडिंग का रिस्क हो सकता है, आपको भूख ना लगना, उल्टी, पेट में दर्द, ये सब समस्याएं तो रहती ही हैं। साथ में साथ बेहोशी आना या खून पतला होने की वजह से ब्लीडिंग का रिस्क होना या नए नए इन्फेक्शन होना, ये सब चीज़ें आपको सिम्टम के तौर पर दिखाई देती हैं। इसका डायग्नोसिस ईजिली ब्लड टेस्ट और एग्जामिनेशन, कुछ सोनोग्राफी और अन्य रेडियोलॉजिकल टेस्ट के द्वारा किया जाता है।
Treatment की हम बात करें तो यूजुअली हमारी पहली कोशिश होती है कि हम उस कारण को पहचान कर सकें जिसकी वजह से Acute Liver Failure हो रहा है और उस कारण को रोक करके उसका निदान कर सकें। तो अगर वायरस के कुछ इन्फेक्शन है तो सपोर्टिव केयर या कुछ दवाइयों के माध्यम से, कुछ दवाइयाँ हैं तो कुछ दवाइयों के उनके अगेंस्ट कोई एंटीडोट या उनके अगेंस्ट कोई दवाई दे करके हम पहला हमारा कोशिश होता है कि सपोर्टिव केयर, दवाइयाँ, आपका प्रॉपर खान पान, न्यूट्रिशन, इस चीज़ से हम आपको ट्रीटमेंट दे करके Liver Failure को आगे बढ़ने से बचा सकें और उस फेलियर को वापस रिवर्स कर सकें। अगर आपको कोई इन्फेक्शन हो रहा है, दिमाग में बेहोशी या ऐसे लक्षण हो रहे हैं, इसका मतलब है कि Liver Failure का डिजीज़ और एडवांस हो रहा है। ऐसी स्थिति में आपको liver transplant तक की भी ज़रूरत पड़ सकती है। Liver transplant मतलब एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें आपको नए लिवर की शरीर में ज़रूरत हो या उस लिवर जो आपका काम नहीं कर रहा है उसकी जगह पे एक नया लिवर आपको प्रोवाइड किया जाए, जिससे कि आप फिर से आपका लिवर स्वस्थ और फिर से आप स्वस्थ हो सकें। तो अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि Acute Liver Failure कई बार ख़तरनाक और जानलेवा बीमारी है। तो अगर आपको पीलिया और उसके लक्षण या बीमारी बढ़ती हुई नज़र आ रही है तो इसकी जल्दी से जल्दी डॉक्टरी सलाह लेकर आप इसकी पहचान और ट्रीटमेंट करें और ताकि आप जल्द से जल्द स्वस्थ हो सकें, आपको बीमारी से बढ़ने से रोका जा सके। Thank you.